Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की उनतीस मई दो हज़ार इक्कीस और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स एडिटोरियल और आइडिया पेज से। हम जो फर्स्ट आर्टिकल डिस्कस करने वाले हैं वो है सीधा आइडिया पेज पे। एडिटोरियल पेज पे जो भी आर्टिकल्स हैं उनमें से फर्स्ट आर्टिकल है फाइजर के साथ कैसे भी करके सेटिंग कर लो और हमें वैक्सीन ले लेना चाहिए, पर हाँ ये ध्यान रखा जाए कि कहीं सेफ्टी कॉम्प्रोमाइज़ ना हो जाए जल्दबाजी के चलते, क्योंकि अभी M R N A based vaccine produce किया जा रहा है और कहीं ना कहीं फाइजर के वैक्सीन जो है U S, U K, European Union, Japan, यहाँ पर कहीं ना कहीं वैक्सीन ड्राइव चल रही है। तो हमें कहीं ना कहीं अप्रूवल दे देने की बात की जा रही है क्योंकि अभी हमारे यहाँ पर वैक्सीन की शॉर्टेज है। तो आर्टिकल में ज़्यादा कुछ है नहीं, आप देख सकते हो, हम नहीं डिस्कस करेंगे। ये आर्टिकल आपको खुद से पढ़ना है, एथिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर role of civil services in democracy, ये जो दो टॉपिक्स हैं उन पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ये पढ़ना चाहिए, क्योंकि अभी अभी सी बी आई के एक तरीके से चीफ के तौर पे, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के चीफ के तौर पे सुबोध कुमार जायसवाल जो कि महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं, तो उन उनको एक गाइडेंस दिया जा रहा है यहाँ पर राइटर के द्वारा कि परिस्थितियाँ बहुत मुश्किल हैं, पॉलिटिकल प्रेशर बहुत रहेगा अभी, और अभी की सिचुएशन हमेशा सी बी आई पे एक इशू बना रहता है कि सी बी आई जो है केज्ड पैरेट है, तो ऐसे में सी बी आई हो सकता है कि अब यार फ्रीली एक पैरेट की तरफ फ्लाई कर पाए, राइट। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर कुछ सजेशंस दिए जा रहे हैं कि आप कैसे परिस्थितियों को हैंडल करो, ठीक है। इनकी इंटेग्रिटी बताई जा रही है, इनका जो काम करने का तरीका है, इनकी ऑनेस्टी बताई जा रही है कि जो काम करने का तरीका इन इनका है, जैसे कि मेरिट बेस्ड अपॉइंटमेंट की बात करते हैं ये जो सुबोध कुमार जायसवाल है, ठीक है, मुंबई पुलिस में डायरेक्टर जनरल थे। तो ऐसे में आप देखोगे तो इनकी अपॉइंटमेंट की रिकमेंडेशंस को करंट सरकार जो मुंबई में वहाँ पे महाराष्ट्र की चल रही है उसने इग्नोर कर दिया। तो ऐसे में इन्होंने अपने आप को फिर ट्रांसफ़र करवा लिया और सी I S F में चीफ बन के बैठ गए। पॉइंट यहाँ पर ये आ रहा है कि वो अपनी इंटीग्रिटी को बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए रेडी नहीं है। तो ऐसे में सी बी आई के फंक्शंस फंक्शंस जो हैं उनमें कहीं ना कहीं आपको एक स्ट्रेंथ देखने को मिलेगी। एक तो ये चीज़ बता रहे हैं। दूसरी बोला पॉलिटिकल प्रेशर बहुत ज़्यादा रहेगा, तो जब आप इनजस्टिस के खिलाफ लड़ो, गल गलत चीज़ों के खिलाफ लड़ो, सच्चाई के लिए लड़ो, तो आपको किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा आपको ये बताया जाता है यहाँ पर कि सुशांत सिंह राजपूत केस की बात की जाए, उस केस में केंद्र सरकार ने पूरी कोशिश की थी कि कैसे भी करके महाराष्ट्र की सरकार को गिराया जाए, पर उस सरकार को गिराने में सी बी आई का यूज़ किया गया और सुशांत सिंह राजपूत केस में सी बी आई इन्वेस्टिगेशन हुई भी थी, पर अल्टीमेटली रिजल्ट क्या निकला, murder murder sorry suicide suicide ही रहा, मर्डर में कन्वर्ट नहीं कर पाई। तो ऐसे में बोला जब आप सही तरीके से काम करते हो तो सी बी आई भी कहीं ना कहीं रूल ऑफ लॉ रूल्स को ही फॉलो करके काम करती है। हो सकता है शुरुआत में आप किसी जगह पर सी बी आई को भेज रहे हो तो उसमें पॉलिटिक्स काम आ जाए, बट जो फंक्शनिंग होती है, जो प्रोसीजर होता है काम करने का, वहाँ पर फिर पॉलिटिक्स कहीं ना कहीं इन्वॉल्वमेंट से दूर हो जाती है, क्योंकि फिर वहाँ पर ऑफिसर्स अपनी डिग्निटी, अपनी अप्रोच के हिसाब से काम करने शुरू कर देते हैं। तो यही चीज़ यहाँ पर एक्सपेक्ट भी की जा रही है, तो सजेशन भी दिए जा रहे हैं राइटर के द्वारा। तो इस आर्टिकल को आप खुद से पढ़ोगे कि अगर आप एडमिनिस्ट्रेटर होते तो इन सजेशंस को कैसे लेते, ठीक है। ये चीज़ आपको एथिक्स में भी बहुत हेल्प करेगी, ठीक है। एथिक्स का पेपर इसीलिए ऐड किया गया है जिसमें कि आपको पता पड़े कि हाँ एक एडमिनिस्ट्रेटर को क्या सोचने की ज़रूरत है, क्यों एथिक्स की इतनी ज़्यादा डिक्लाइन हो गई है कि आज जो है करप्शन इतना ज़्यादा हो रहा है, चारों तरफ घपले ही घपले दिखाई दे रहे हैं और इसमें जो ब्यूरोक्रेसी है उसका तो बहुत बड़ा हाथ है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं एथिक्स का पेपर इसीलिए इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। दो हज़ार तेरह चौदह से समथिंग एंटर हुआ था ये जी एस पेपर फोर, ठीक है। तो इस आर्टिकल को आप खुद से पढ़ोगे, समरी मैंने देने की कोशिश की। बाकी ये कलकत्ता वाला मुद्दा है, ये भी आप खुद से देखोगे, हम बिल्कुल डिस्कस नहीं करेंगे। डेटा की बात की जा रही है, डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है पॉलिसी फॉर्मुलेशन में, पेंडेमिक को कंट्रोल करने में वो चीज़ है, तो ये भी हम डिस्कस नहीं करेंगे, आप खुद से देखना चाहो देख लेना। फेसबुक ने नया फीचर दे ही दिया अपना कि अगर कोई भी कम्युनिटी स्टैंडर्ड्स को फॉलो नहीं किया जाएगा तो उसको फॉल्स पोस्ट समथिंग वो डिटेक्ट कर देगा, तो फेसबुक से रिलेटेड है, डिस्कस नहीं करेंगे। तो अब आइडिया पेज पे देखें तो हम एक आर्टिकल तो ये डिस्कस करेंगे, fine balance in Nepal, international relation से आर्टिकल है, थोड़ी सी पॉलिटिक्स है नेपाल की पर काम की चीज़ें भी हैं, तीन सजेशन है इंपॉर्टेंट, वो देखेंगे। इसके अलावा ये आर्टिकल आप खुद से देखोगे, सी बी एस ई से रिलेटेड है, ये हमारे सेंट्रल एजुकेशन मिनिस्टर है रमेश रमेश पोखरियाल निशंक, ठीक है। इन्होंने इनके द्वारा ये बोला था कि एग्जाम कराने बहुत ज़रूरी है। ये बात ठीक है कि अभी परिस्थितियाँ बहुत चैलेंजिंग है, तो यहाँ पर कॉपरेशन, डिटर्मिनेशन और एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी की ज़रूरत है, ठीक है। तो अब आप एक एडमिनिस्ट्रेटर की तरह एडमिनिस्ट्रेटर की तरह एग्जाम कैसे करवा सकते हो, उस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ये आर्टिकल एक बार पढ़ना चाहिए, खुद से पढ़ोगे ज़्यादा अच्छा रहेगा ये आर्टिकल, क्योंकि सी बी एस ई में चैलेंजेस तो हमने सारे देख लिए, कुछ फेवरेबल कंडीशन, कुछ डिमांडिंग चीज़ें देखें तो वो कहीं ना कहीं यहाँ पर गवर्नमेंट क्या सोच के कर रही है इन शॉर्ट ये, तो गवर्नमेंट का ओपिनियन यहाँ पर आपको क्लियर होगा। तो एक आर्टिकल तो देखो नेपाल वाला हम डिस्कस करेंगे, दूसरा आर्टिकल हम देखेंगे वर्चुअल कैंपसेस Real Loss, जो यू जी सी के द्वारा भी एक प्रपोजल दिया गया है कि टीचिंग अब ब्लेंड ब्लेंडेड टीचिंग की जाएगी, जिसमें ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों टीचिंग होगी। तो ऐसे में राइटर कुछ कंसर्न्स राइज कर रहे हैं कि आप हायर एजुकेशन में इस तरीके से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, वर्चुअल प्लेटफॉर्म पे जाकर के एजुकेशन देना चाहते हो तो वो कितना नुकसानदेह हो सकता है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से इस आर्टिकल को देखें तो दो आर्टिकल तो हो गए देखो ये, और दो आर्टिकल हम देखेंगे अट्ठाईस तारीख के कल के, ठीक है। एक तो था डेयरी से संबंधित, डेयरी सेक्टर से संबंधित कि मिल्क में कित मिल्क सेक्टर में या फिर जो एनिमल हस्बेंड्री वाले जो लोग अपनी लाइवलीहुड अर्न करते हैं उनको कितना क्राइसिस का सामना करना पड़ रहा है, एक आर्टिकल तो वो देखेंगे। और उसके अलावा एक आर्टिकल है फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड, वो आर्टिकल देखेंगे। दो आर्टिकल कल के देखेंगे, देखते हैं एक को डिटेल में।
फर्स्ट आर्टिकल है fine balance in Nepal. Article लिखा है श्याम सरन जी के द्वारा। ये हमारे फॉर्मर एम्बेसडर भी रहे हुए हैं और फॉरेन सेक्रेटरी भी रहे हुए हैं, ठीक है। तो ऐसे में इनके द्वारा ये कहा जा रहा था कि कहा जा रहा है कि नेपाल में एक बार फिर से टर्मोइल शुरू हो गया है, जहां पर केपी ओली सरकार गिरने की नौबत पे आ चुकी है और गिर भी चुकी है। तो ऐसे में पहले भी केपी ओली ने वहां की प्रेसिडेंट जिनका नाम है विद्या देवी भंडारी, तो उनके पास जाते हैं और वहाँ पर अपने पार्लियामेंट को डिसॉल्व करा लेते हैं। फिर वहाँ की सुप्रीम कोर्ट इस डिसीजन को अनकॉन्स्टिट्यूशनल बता दी है। फिर से वहाँ की पार्लियामेंट आ जाती है फंक्शनिंग में, पार्लियामेंट फंक्शनिंग में आती है, तो फिर फिर से वहाँ पर सरकार प्रॉपर बन नहीं पाती, मेजोरिटी किसी पार्टी के पास नहीं आती, फिर से फिर पार्लियामेंट को डिसॉल्व करने का ऑर्डर दे दिया जाता है। तो अल्टीमेटली आप देखोगे कि पार्लियामेंट अभी करंटली देखो तो डिसॉल्व हो चुकी है, नंबर वन। नंबर टू, जो दूसरी पार्टीज़ है, जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो पांच पार्टीज़ के नाम दिए हुए हैं, नेपाल की लोकल पार्टीज़ हैं, ये पहुंच गई सुप्रीम कोर्ट फिर से कि ये जो पार्लियामेंट का डिसोल्यूशन है ये गलत है। जबकि केपी ओली ने क्या डिक्लेयर करवा दिया कि अब नए इलेक्शंस कंडक्ट कराओ जिससे कि नई तरीके से नए सिरे से सरकारें बनाई जा सके। देखो यहाँ पे हमारे लिए जो मुद्दा है वो ये कि नेपाल में अगर इंस्टेबिलिटी रहती है तो वो हमारे लिए कहीं ना कहीं घातक हो सकती है। दूसरी चीज़, क्योंकि एक तो नेपाल के साथ में हमारी जो बॉर्डर है ना वो बिल्कुल पोरस है, मतलब वहाँ के सिटीजन्स हमारे यहाँ आ सकते हैं, हमारे सिटीजन्स वहाँ जा सकते हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं एक तो नेपाल में स्टेबिलिटी होनी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। दूसरी चीज़, नेपाल की अगर आप लोकेशन देखोगे इंडिया के मैप के हिसाब से तो आपको दिखेगा कि जो तराई रीजन है, मतलब साउथ नेपाल वाला जो रीजन है, वहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस करोगे नेपाल में, इस तरीके से मैं कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये यहाँ पर नेपाल है फॉर एग्जांपल, ठीक है। तो ये नीचे सदर्न रीजन है ना, इसको तराई रीजन बोला जाता है। अपन अपन ज्योग्राफी में पढ़ते हैं इस चीज़ के बारे में, हिमालयन इकोसिस्टम, हिमालयाज के बारे में। तो तराई जो है वहाँ पर मधेसी कम्युनिटी रहती है और वो मधेसी कम्युनिटी जो है उनके रिलेशन जो है वो इंडिया से लगने वाले स्टेट जैसे बिहार, यू पी, इन स्टेट्स में रहने वाले लोगों के साथ में इनकी रिलेशनशिप है, शादी के संबंध है, ठीक है, किनशिपनेस है एक तरीके से ये देख सकते हो, रिश्तेदारी है इनके बीच में। तो ऐसे में इंडिया जो है वो हमेशा इन मधेसी कम्युनिटी के लिए फेवरेबल रहा है। दूसरी तरफ कहीं ना कहीं एक ये कयास लगाया जा रहा है कि के पी एस ओली जो है वो थोड़ा बहुत अभी हिंदुत्व को लेकर के थोड़ा सा हाईलाइट हो रहे हैं। तो ऐसे में केंद्र सरकार के द्वारा या इंडिया के द्वारा एक सपोर्ट किया जा रहा है के पी एस ओली को कि कैसे भी करके इनका इन्हीं की सरकार दोबारा से बने, क्योंकि हिंदू राष्ट्र बनाया जाएगा तो हिंदू पॉलिटिक्स वाला वो मुद्दा, ऐसे करके थोड़ा सा अलायंस देखने को मिल रहा है। और मधेसी पॉपुलेशन को इंडिया वैसे सपोर्ट करना चाहता है। बट मुद्दा क्या आ जाता है कि नेपाल में जब कभी भी सरकार बनती है तो वहाँ पर जो पहाड़ी लोग हैं, ठीक है, वहाँ पर वो अपर कम्युनिटी है या फिर अपर क्लास से बिलोंग करने वाले लोग होते हैं, वो अगर सरकार बनाते हैं तो मधेसी कम्युनिटी को इतना ज़्यादा प्रोटेक्शन मिलती नहीं है। और आप देखोगे जब दो हज़ार पंद्रह में वहाँ पर नेपाल में सरकार बन गई थी तो उस टाइम पर दो हज़ार पंद्रह में कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन आया नया वहाँ पर नेपाल में, और फिर सरकार जब बनने की बात आई तो सबसे बड़ा मुद्दा ये था कि मधेसी कम्युनिटी को कहीं ना कहीं रिकग्निशन प्रॉपर नहीं मिल पा रहा था। और उसमें एक प्रोविज़न क्या किया गया था कि जो नेपाल के सिटीजन्स हैं उनको राइट जो मिलते हैं, जितने भी राइट्स वहाँ के कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिस में मिलते हैं, बोलो वो उस वो राइट्स मधेसी पॉपुलेशन को नहीं मिलेंगे। कौन सी मधेसी पॉपुलेशन? मान लो कि मधेसी पॉपुलेशन की कोई बेटी, मधेसी कोई बेटी है, फीमेल है, वो किसी फॉरेन इंडिविजुअल के साथ में, चाहे वो इंडिया का सिटीजन हो चाहे कहीं से भी हो, उसके साथ में अपने मैरिटल रिलेशनशिप स्टैब्लिश कर देता है, तो ऐसे में उस फीमेल की सिटीजनशिप पे भी सवाल उठा दिया और साथ में उनके जो बच्चे होंगे उनकी भी सिटीजनशिप इंश्योर नहीं होगी। तो कहने का मतलब ये हो गया कि कोई भी लड़की अगर नेपाली है और वो अगर शादी कर लेती है किसी इंडियन से, तो उसके आने वाली जो जनरेशन्स हैं उनको नेपाल की सिटीजनशिप नहीं दी जाएगी। ये दो हज़ार पंद्रह में फाइनलाइज किया गया। वो तो चलो ठीक है कि एक ऑर्डिनेंस लाया जाता है और ऑर्डिनेंस के बेसिस पे उस चीज़ को नलीफाई कर दिया जाता है। अब वो नलीफाई करने के पीछे भी हाथ के पी एस ओली का ही रहता है कि हाँ जो ये जो प्रोविज़न है दो हज़ार पंद्रह में हमने जो किए थे मधेसी पॉपुलेशन की बेसिस पे, जो बाहर शादी करके जा रही हैं बेटियां उनकी सिटीजनशिप ख़त्म कर दे या फिर जो भी उनकी जनरेशन है उनको कोई भी राइट नहीं दिए जाए, मतलब एक तरीके से मधेसी कम्युनिटी के अगेंस्ट में डिस्क्रिमिनेशन का एक प्रोविज़न यहाँ पर आप देख सकते हो। तो ऐसे में फिर ऑर्डिनेंस लाया जाता है और ऑर्डिनेंस में इस पूरे मुद्दे को रिवर्स कर दिया जाता है। तो एक ये फेवर हो जाता है ओली सरकार के लिए इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से। तो पॉइंट यहाँ पर क्या आ जाता है कि एक तो आ गया कि कहीं ना कहीं के पी एस ओली जो है, जो पहले हमें दिखाई दे रहे थे कहीं ना कुछ मुद्दों पर कि चाइना की तरफ ज़्यादा टिल्ट होता दिखाई दे रहा है, पर अभी जब सरकार क्राइसिस में आ गई है तो अब जाकर के थोड़ा बहुत इन्होंने कुछ ऐसे कदम लिए जो कि इंडिया के लिए फेवरेबल कंसिडर किए जा रहे हैं अकॉर्डिंग टू the writer, क्योंकि हिंदुइज्म का कहीं ना कहीं माहौल बना हुआ है, राइट। अब देखो यहाँ पर कि अगर नेपाल जैसे नेबरिंग कंट्री में अनसर्टेनिटी बनी रहेगी तो क्या ये हमारे लिए अच्छी बात है? बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। तो हमें अभी यहाँ पर एक पॉलिटिकल डिस्कोर्स में देखो, वैसे तो इंडिया ने अभी खुद को साइलेंटली एक साइड में रख रखा है। राइटर ये बोल रहे हैं कि यहाँ पर हाँ हमारे पास में इसके अलावा दूसरा कोई ऑप्शन भी नहीं है, पर इसके अलावा भी तो कुछ ना कुछ हमें एक्टिविटीज़ करनी पड़ेगी, नहीं तो अगर वैकेंसी होने लग गई तो वो कहीं ना कहीं एक वैक्यूम क्रिएट करेगी और उस वैक्यूम को एक्सप्लॉइट चाइना जैसे कंट्रीज कर सकते हैं। ठीक है, अब आप यहाँ पे देखोगे कुंभ मेले को लेकर लेकर भी कहीं ना कहीं एक कन्वर्जेंस देखने को मिल रही है, मैसेज दिया जा रहा है हिंदू राष्ट्र की बात मैं आपको बता ही चुका हूँ। मतलब होता क्या है, देखो रिलेशनशिप में बहुत सारी चीज़ें देखी जाती हैं और उनमें से एक फैक्टर ये भी आता है कि कैसा पॉलिटिकल माहौल बना हुआ है हमारे पड़ोसी देशों में। अब देखो राइटर जो हैं, जो नेपाल में देखो एक एम्बेसडर के तौर पे भी काम कर चुके हैं, तो इंडियन फॉरेन सेक्रेटरी के तौर पे भी इन्होंने काम किया है। तो इनका ये कहना है कि नेपाल को अगर मैंने जितना स्टडी किया है, ठीक है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ फेजेस को हमें अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है, जिसकी शुरुआत होती है मोनार्की की, मोनार्की से, कि वहाँ पर राजशाही शुरू होती है उन्नीस सौ पचपन में, जब वहाँ के राजा महेंद्र वहाँ की गद्दी पे बैठते हैं। हाँ, तो राजा महेंद्र जब गद्दी पे बैठते हैं तो तब से लेकर अब तक आप देखोगे कि नेपाल नेपाल में एक माहौल बना हुआ है कि कैसे भी करके इंडिया से खुद नेपाल को दूरी बनानी चाहिए, ठीक है, नेशनलिज्म प्रमोट होना चाहिए, नेपाल जो है वो कहीं छोटा भाई बन करके ऐसे ना रह जाए इंडिया का। तो ऐसे में मोनार्की मोनार्की के बाद में फिर डेमोक्रेसी आती है, बहुत मुश्किलों से नेपाल में नाइनटीन नाइन्टीज़ में आती है, फिर नाइनटीन नाइन्टीज़ में नेपाल में डेमोक्रेसी आती है, फिर से मोनार्की आ जाती है टू थाउजेंड्स में। अब डेमोक्रेसी अभी करंटली वहाँ पर चल रही है टू थाउजेंड टेन के बाद से आप मान सकते हो। तो ऐसे में आप देख सकते हो कि कहीं ना कहीं नेपाल को इंडिया से दूर करने की कोशिशें की जा रही है। तो ऐसे में हमें ने, नेपाल को एक कह सकते हैं ना कि चाहे कॉन्स्टिट्यूशनल हो चाहे अनकॉन्स्टिट्यूशनल सपोर्ट देने की ज़रूरत है, क्योंकि अल्टीमेटली चल तो वहाँ पर रिपब्लिकन डेमोक्रेसी रही है ना, तो इंडिया को एक तो सपोर्ट करने की ज़रूरत है, चाहे नेपाल कितना ही दूर जाए हमसे, चाहे वो चाहे मोनार्की हो चाहे डेमोक्रेसी हो, हमें वहाँ पर सपोर्ट देने की ज़रूरत है। क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल सपोर्ट की अगर हम बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं ना कहीं मधेसी कम्युनिटी को लेकर के कुछ ऐसे मुद्दे हैं जिनके चलते इंडिया थोड़ा सा नाराज़ है, और दो हज़ार पंद्रह में इसी के चलते बॉर्डर पे, नेपाल बॉर्डर पे ब्लॉकेड भी लगाए थे। उसी के चलते कहीं ना कहीं हमारे रिलेशन जो है वो नेपाल से बिगड़े। और नेपाल ने अभी जो हमने एक, मैंने आपसे एक मैप भी डिस्कस किया था याद हो तो, जो उत्तराखंड में ट्राई जंक्शन है, ठीक है, लिपुलेख लिम्पियाधुरा वाला, तो उसको अपनी अपनी टेरिटरी में पार्लियामेंट से बिल पारित करवा करके और उसको डायरेक्टली अपना ही खुद का हिस्सा बना दिया, जबकि इंडिया भी उसको क्लेम करता है, वो एक डिस्प्यूटेड एरिया है बेसिकली, ठीक है। तो ऐसे में अगर हम वहाँ के कॉन्स्टिट्यूशन को भी सपोर्ट ना करें तो भी हमें नेपाल को फेवर करते रहना चाहिए। एक तो ये बताया जा रहा है यहाँ पर राइटर के द्वारा नेपाल की और इंडिया की रिलेशनशिप में। दूसरा, नेपाल के साथ में हमें हर एक लेवल पे एंगेज करना चाहिए, हर एक पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम में हमें बातचीत करते रहना चाहिए, चाहे वो हमारे लिए इंटरेस्ट वाली बात हो या ना हो। नहीं तो हमेशा एक चीज़ ध्यान रखना, अगर नेबरिंग कंट्री अगर अनस्टेबल है तो उसका असर हमारे ऊपर भी पड़ेगा। तो हमें एंगेजमेंट नेपाल के साथ करनी होगी। हमारी पॉलिसी हैंड्स ऑफ वाली नहीं होनी चाहिए, है हमारे हाथ खुले होने चाहिए नेपाल के लिए हमेशा, और नेपाल के लिए स्पेस क्रिएट करने की ज़रूरत है कि हाँ चलो ठीक है कि आप हमारे साथ एंगेज करो। नहीं तो क्या होगा, आप अगर हैंड्स ऑफ कर लोगे, हाथ अगर बंद कर लोगे, तो ऐसे में फिर चाइना जैसे कंट्रीज़ जो एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस जो है वो कहीं ना कहीं वहाँ पर बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो ऐसे में हमें क्या करने की ज़रूरत है, ज़्यादा से ज़्यादा एंगेजमेंट रखने की ज़रूरत है। पॉलिटिकल लीडर्स चाहे कोई भी हो, चाहे वो फ्रेंड्स हो हमारे चाहे एनिमीज़ हो, मतलब हाँ इंडिया के लिए कुछ भी बोलते हो, पर हमारी एंगेजमेंट कंटिन्यू रहनी चाहिए। नहीं तो आपको पता ही है कि चाइना अगर वहाँ पर एंट्री ले लेता है तो वो हमारे लिए काउंटर प्रोडक्टिव हो सकता है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखें।
तीसरा सजेशन राइटर के द्वारा दिया जा रहा है कि तराई बेल्ट में जो लार्ज मधेसी पॉपुलेशन हमारे रह रही है तो वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया करती है, जो कि इग्नोर नहीं कर सकती काठमांडू में बनने वाली सरकार जो भी होगी। तो ऐसे में हमें हमारी सिटीजन्स, हमारे जो फेलो सिटीजन्स हैं जिनका रिलेशनशिप इन मधेसी कम्युनिटीज़ के साथ, मधेसी कम्युनिटी के लोगों के साथ में है, तो उनको भी हमें ध्यान में रख करके हमारे रिलेशनशिप को हम बिल्कुल इग्नोर नहीं कर सकते। आज यू पी, बिहार या फिर उत्तराखंड वाले रीजन के जो लोग हैं उनकी रिलेशनशिप मधेसीज के साथ में बहुत अच्छी है, चाहे रिश्तेदारी की बात करो, चाहे सांस्कृतिक आधार की बात करो, चाहे रिलीजन की बात करो, ये कहीं ना कहीं एक ब्रिज का काम करता है हम दोनों कंट्रीज़ के बीच में। तो हमें कहीं ना कहीं आप देखोगे जो हॉस्टिलिटी चल रही है काठमांडू के साथ में, तो उसको हमें कंट्रोल करने की ज़रूरत है। तो तीन सजेशन यहाँ पर राइटर ने दे दिए, सपोर्ट दो, एंगेजमेंट रखो और पॉलिटिकल चाहे कोई सी भी पावर में आए, हमें कहीं ना कहीं उनके साथ में एंगेजमेंट कंटिन्यू रखने की ज़रूरत है। और फाइनली राइटर के द्वारा ये बताया जा रहा है कि इंडिया को ज़रूरत है कि पीपल टू पीपल लिंक जो है ना हमारे, देखो आज नेपाल के साथ हमें हमारी पोरस बॉर्डर क्यों है, क्यों इतनी आराम से आवाजाही आसान है नेपाल के लोगों की हमारे यहाँ पर, हमारे लोगों की वहाँ पर, इसके पीछे वजह है हमारे पीपल टू पीपल लिंक। जैसा मैंने अभी बताया रिश्तेदारी बहुत है, तो ऐसे में हमें इसे अप्रिशिएट करने की ज़रूरत है। और इस तरीके की रिश्तेदारी दो देशों के बीच में वर्ल्ड में कहीं पर भी नहीं है, चाहे चाइना जैसा कंट्री, चाहे चाइना को ही क्यों ना देख लो। तो हमें नेपाल के लिए जो पॉलिसी बनानी है वो बहुत ज़्यादा सोच समझ के बनाने की ज़रूरत है। उन पर काम करो तो ये सोच के करो कि नेपाल हमारे लिए एक प्रेशियस एसेट है। जैसे आज हमने देखो भूटान के साथ हमारा रिलेशन है, तो भूटान की ऑटोनॉमी हम कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होने देते हैं, और कहीं पे लगता भी है तो वहाँ पर फ्रीडम देने की पूरी कोशिश की जाती है। तो ऐसे में अगर नेपाल के साथ में हमारे रिलेशनशिप यही चलती रहेगी तब जा कर के हम एक कह सकते हैं ना कि हाँ दोनों देशों के बीच में अच्छा रिलेशन कंटिन्यू बनता चला जाएगा। तो यही चीज़ है कि हमारे रिलेशन को एनहेंस करने की हमें ज़रूरत है। और नेपाल के लोगों में जब कॉन्फिडेंस आएगा, पीपल टू पीपल टाई हो जाएगा, तो सरकार ज़्यादा दूर जाने वाली है नहीं, ठीक है। क्योंकि एक चीज़ तो यह हमें भी पता, आप भी पढ़ते हो, बहुत सारी न्यूज़ हम देखते रहते हैं कि चाइना जो अपनी डोमिनेंस क्रिएट करने की पूरी कोशिश कर रहा है नेपाल में भी, और डेट ट्रैप पॉलिसी जो है चाइना की, उसके चलते नेपाल बहुत ज़्यादा अलर्ट भी है। तो वो कहीं ना कहीं हमारे लिए एक अपॉर्चुनिटी भी ओपन करता है, तो उसको हमें ग्रैब करना चाहिए। और जो प्रीवियस हमारे पास में ऑलरेडी स्ट्रेंथ अवेलेबल है, ठीक है, उसको भी हमें हार्नेस करने की ज़रूरत है। आगे चलते हैं। दूसरा आर्टिकल है Virtual campus रियल बॉस। ये आर्टिकल लिखा है अपूर्वानंद जी ने। देखो अभी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के द्वारा ब्लेंडेड टीचिंग को एनकरेज करने की बात की गई है। अब ब्लेंडेड टीचिंग का मतलब ये हो गया कि आप फेस टू फेस टीचिंग को ऑनलाइन टीचिंग में लेके जा रहे हो। अभी शुरुआत तो की जा रही है तीस परसेंट से, और फिर उसके बाद में सत्तर प्रतिशत तक कोर्सेज को आप आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे लाना शुरू कर दोगे। अब डॉक्यूमेंट में जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो तो बड़े एनकरेजिंग लगते हैं। नंबर एक कि स्टूडेंट्स को लिबरेट करना, कि स्टूडेंट चाहे उस टीचर की क्लासेस ले सकता है। दूसरा ये एक टॉप डाउन अप्रोच रहेगी इसमें, जिसमें आप देख सकते अभी अभी कंडीशन बताई जा रही है यहाँ पर कि मतलब हमने ऑनलाइन पे जाने की क्यों सोची, यूजीसी की तरफ से जो आर्ग्यूमेंट दिए जा रहे हैं कि बोला अभी प्रेजेंट सिचुएशन है उसमें टीचर जो बोलता है उसको स्टूडेंट्स को फॉलो करना ही होता है। स्टूडेंट्स के पास में ऑटोनॉमी नहीं होती कि वो कोई टॉपिक दूसरा पढ़ना चाहते हैं, बट टीचर वहाँ पर अपनी इच्छा थोप देते हैं। तो बोले एक तरीके से टॉप डाउन अप्रोच आपको देखने को मिलती है, एक टीचर सेंट्रिक आपको एजुकेशन सिस्टम मिलेगा मिल रहा है, और वन साइज फिट्स ऑल वाली कंडीशन अभी हम नहीं दे सकते और होनी भी नहीं चाहिए वन साइज फिट्स ऑल। तो ये आर्ग्यूमेंट दिए जा रहे हैं यूजीसी के द्वारा। साथ में ये भी कि स्टूडेंट्स को सेल्फ एडवोकेसी का भी पूरा मौका मिलेगा कि उनकी क्या डिमांड है, वो कौन से टॉपिक को पढ़ना चाहते हैं, तो ऐसे में उनको पूरी फ्रीडम मिलेगी। तो राइटर यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि आपने ये सारे जो ऑब्जेक्टिव बताए ये बड़े प्रोग्रेसिव हैं, पर क्या रियल में इतना प्रोग्रेसिव काम है क्या ये? देखो, सैम पिट्रोडा करके एक प्रोफेसर आए थे दिल्ली यूनिवर्सिटी में, तो उनका लेक्चर था, तो उन्होंने अपने लेक्चर में ये कहा था कि सबसे शानदार काम तो तब हो जाएगा जब एजुकेशन को हम ऑनलाइन ले जाएंगे और पांच एक्सीलेंट टीचर्स जब पढ़ाएंगे और बच्चे जब एक्सीलेंट टीचर से पढ़ेंगे तो उनका फिर बाद में एक नॉलेज का लेवल होगा वो बहुत ही शानदार होगा। इसमें क्या होगा कि पांच लेक्चर जो हैं वो अपने वीडियोस डाल देंगे और आप पांच सब उन सब सब्जेक्ट्स को उन टीचर्स की एक्सेस कर पाओगे। बट यहाँ पर सवाल ये आ जाता है, क्या आप सैम पिट्रोडा ने जो सजेशन दिया था वही आप इस M double O O C को ही इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हो? क्योंकि बेसिकली अभी आप देखोगे तो ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे जाना जो है ये स्वयं मूक है। ये ये देखो, इस प्लेटफॉर्म को बोला जा रहा है स्वयं मूक प्लेटफॉर्म। तो इसमें क्या होगा, लेक्चर्स आएंगे और लेक्चरर्स आएंगे और वो अपने लेक्चर डाल देंगे, फिर वीडियो को देख लिया जाएगा। अब आप एक चीज़ बताओ, अगर एक फैकल्टी है ए, उसको उसके वीडियोस आप देखते हो यूट्यूब पे, एक बार खुद से सेल्फ एनालिसिस करना, ए एक वीडियो देखते हो, ठीक है। अब आपके पास में उसी फैकल्टी के वीडियोस अवेलेबल हैं उस पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट से रिलेटेड जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब आपने चार वीडियोस देखे तब तक तो आपको ठीक लगा, पर फिर उसके बाद में आपको कुछ फील हुआ कि नहीं मुझे थोड़ा सा चेंज करने की ज़रूरत है, और वहाँ पर आपके पास में दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है, तो आप तो फंस गए। तो ऐसे में ये पांच फैकल्टीज जो एक्सेलेंट बताई जा रही है, टीचर्स की बात की जा रही है, तो वहां पर तो स्टूडेंट्स की ऑटोनॉमी कॉम्प्रोमाइज हो सकती है कि नहीं? तो ये चीज़ यहाँ पर राइटर बोलना चाह रहे हैं कि एक तरफ जहां पर यूजीसी अपनी तरफ से ये गाइडलाइंस देकर के ये कह रही हैं कि फिक्स्ड फिक्स्ड जो टीचर्स हैं उनके द्वारा वीडियोस बना कर डाल दिए जाएंगे और जो हायर एजुकेशन में जो स्टूडेंट्स हैं उनको ऑनलाइन पढ़ना पड़ेगा, तो वो चीज़ क्या आपके लिए प्रोडक्टिव हो सकती है, जबकि आपके पास में अगर दस, पंद्रह, बीस अलग अलग फैकल्टीज़ के वीडियोस अवेलेबल हो जिनमें से आपको जिस फैकल्टी की, की भी पढ़ाने का तरीका या उसका जो नॉलेज है या उसका डिलीवर करने का जो तरीका है वो आपको अगर समझ में आ रहा है, तो हो सकता है कि वो नया नया टीचर हो वो भी आपको अच्छे से पढ़ा दे।
ठीक है, तो ऐसे में आपके पास में अगर ऑप्शंस नहीं रहेंगे तो क्या एक स्टूडेंट अपने आप को एक कह सकते हैं ना कि अपनी नॉलेज को डाइवर्सिफाई कर पाएगा? तो एक ये सवाल यहाँ पर सबसे बड़ा उठाया जा रहा है राइटर के द्वारा। देखो यू एस ए में भी कोशिशें की गई थी ये मूक को इम्प्लीमेंट करने की, तो ऐसे में वहाँ पर एक यूनिवर्सिटी का नाम बता रहे हैं सैन जोस स्टेट यूनिवर्सिटी, तो उन्होंने बिल्कुल डिस्कार्ड कर दिया था, बोले ये बिल्कुल भी ठीक बात नहीं होगी, नहीं तो एजुकेशन सिस्टम को हम बिल्कुल डिमिनिश कर देंगे और स्टूडेंट्स का जो एक ओवरऑल डेवलपमेंट होना चाहिए, एक डाइवर्सिफाइड मैनर में जो डेवलपमेंट होना चाहिए, उसमें कहीं ना कहीं ब्रेक लग जाएंगे, जो कि ठीक बात नहीं होगी। तो यहाँ पर हमें जो सैन जोस स्टेट यूनिवर्सिटी का जो एग्जाम्पल है उससे हमें लर्न करने की ज़रूरत थी। बट वही चीज़ है, इंडियन यूनिवर्सिटीज़ को यू जी सी के द्वारा स्वयं मूक प्लेटफॉर्म के ऊपर काम करने के लिए बोल दिया कि बोलो वहाँ पर आपके पास में वीडियोस अवेलेबल होंगे, स्टूडेंट्स को वही एक्सेस करना है। तो मेन जो कंसर्न है राइटर का वही ये वो यही है। दूसरी तरफ यहाँ पर राइटर जो हैं वो ये सवाल उठाना चाह रहे हैं कि आप तो एक वो कर रहे हो कि कहीं ना कहीं जिनके पास में है डिजिटल एक्सेसिबिलिटी उन लोगों के पास में तो एजुकेशन अच्छी रहेगी, और जो गरीब परिवारों से बिलोंग करते हैं, गरीब स्टूडेंट हैं, S C S T community से हैं, मार्जिनलाइज सेक्शन से बिलोंग करते हैं, उन लोगों को आप एजुकेशन से दूर रख दोगे तो कैसे आप इंडिया को एक एजुकेशन हब बना सकते हो? वर्ल्ड क्लास यूनिवर्सिटी बनाने की हम बात करते हैं, जबकि हमारे यहाँ पर फंक्शनिंग जो एक्टिविटीज़ है वो कुछ ऐसे दिखाई दे रही है कि जहाँ पर एक सेंट्रलाइज्ड बॉडी है वो कहीं ना कहीं टॉप डाउन अप्रोच के बेसिस पे अपनी जो आप कह सकते हो गाइडलाइंस है वो थोपी जा रही है दूसरी जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है, यूनिवर्सिटीज़ हैं दूसरी, या फिर आप कह सकते हो कॉलेजेस हैं, तो वहाँ पर आप कैसे एक वर्ल्ड क्लास एजुकेशन प्रोवाइड कर पाओगे? ये एक सवाल है बहुत बड़ा। डिजिटल डिवाइड का मुद्दा आ गया। इसके अलावा एक चीज़ और कि जहां पर यूनिवर्सिटीज़ को आप एक डाइवर्सिफाइड मैनर में या डेमोक्रेटिक मैनर में ज़्यादा से ज़्यादा एक तरीके से कह सकते हैं ना कि नॉलेज मिलता है, है ना। आपको एग्जांपल देता हूँ मैं एक छोटा सा, जैसे आप हिस्ट्री में पढ़ते हो नालंदा तक्षशिला यूनिवर्सिटीज़ के बारे में, तो वहाँ पर क्या बताया जाता था कि केवल और केवल फंडिंग जो थी वो आसपास के लोग, स्टूडेंट्स या फिर जो भी राजे महाराजे हुआ करते थे वो फंडिंग दिया करते थे इन यूनिवर्सिटीज़ को, पर इन यूनिवर्सिटीज़ की ऑटोनॉमी के ऊपर कोई सवाल नहीं उठा सकता था। आप ये देखो सबसे बड़ी बात, तो वो ऑटोनॉमी पे सवाल नहीं उठे तो फिर अलेक्जेंडर the great जैसे लोगों ने अटैक किया, उसके बावजूद भी इंडिया इंडिया बना रहा। पर आज अगर यहाँ पर स्टेट मतलब सरकार अपना इंटरफेरेंस एजुकेशन में करनी शुरू कर देगी तो एजुकेशन सिस्टम आपका कोलैप्स कर जाएगा, तो वो चीज़ कहीं ना कहीं हमारे देश के लिए डिजास्टरस साबित हो जाएगी। तो यही चीज़ सबसे ज़्यादा बेकार है। वैसे मैंने मैंने कल परसों एक कोट पढ़ा था, वो मैं आपको बताता हूँ कि शराब की दुकानें तो धड़ल्ले से खुल रही है इस लॉकडाउन में, और दूसरी तरफ जो एजुकेशन सबसे इम्पोर्टेंट है वो रुकी पड़ी है। तो बोला ऐसा देश कैसे प्रोग्रेस कर सकता है? वैसे हम ये चीज़ नहीं बोल सकते, पर एक हिंट तो मिलता है ना आपको।
चलो आपको रीजन रीजंस पता पता है कि हाँ क्यों हमारी स्कूल्स बंद बंद पड़ी हैं, क्यों हम ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे जा रहे हैं कोविड के चलते, तो आपने पहले वैक्सीनेशन में इनको फ्रंटलाइन वर्कर के तौर पे क्यों कंसिडर नहीं किया, एजुकेशन सिस्टम को आपने साइड में क्यों किया, ये सवाल है। और डेमोक्रेसी है, और रही सही में इतना शॉर्टेज क्यों रही वैक्सीन की, ये बहुत बड़े सवाल है सरकार के ऊपर, जिनके सवालों के जवाब अब टाइम ही देगा। हमारे पास तो अभी इतना सही है कि हम सवाल खड़े कर सकते हैं, पर हम सवाल खड़े करने वालों में से नहीं है, हम सोल्यूशन मेकर्स में से, हमें सोल्यूशन सजेस्ट करने होंगे। तो आप बताओ अभी इस परिस्थिति से कैसे निकला जाए, ठीक है। तो एजुकेशन से रिलेटेड ये आर्टिकल था, मेन जो चीज़ें थी वो हमने देख ही ली। और वन टू वन जो इंटरेक्शन होता है ना टीचर टू स्टूडेंट, वो अगर नहीं होगा ना तो कैसे एक बंदा अपने आप को अच्छे एक इंडिविजुअल में कन्वर्ट कर पाएगा, ठीक है। ये बहुत बड़ा सवाल है, यही चीज़ यहाँ पे राइटर के द्वारा बताई जा रही है। तो आगे चलते हैं, अब अट्ठाईस तारीख के जो हमारे आर्टिकल्स हैं उनको डिटेल में देखेंगे दोनों को। नेक्स्ट आर्टिकल है not milk and honey. ये आर्टिकल लिखा है एस मोहना कुमार के द्वारा। ये आप देखोगे एक आ, इनकी अगर डिग्निटी देखोगे तो ये है राइटर जो है वो डायरेक्टर है Institute of Development Studies Jaipur से बिलोंग करते हैं। और ये आर्टिकल बहुत ही अच्छा आर्टिकल है, देखते हैं इसमें क्या बताया है। देखो फर्स्ट वेव कोविड नाइन्टीन की आई थी तो उसमें हमने देखा कि इकोनॉमी तो लगभग आठ परसेंट से कॉन्ट्रैक्ट कर गई हमारी दो हज़ार बीस इक्कीस में, पर एग्रीकल्चर और अलाइड सेक्टर ने तीन पॉइंट चार परसेंट की ग्रोथ रेट रजिस्टर की, तीन पॉइंट चार परसेंट की, मतलब प्लस में रहने वाला इकलौता यही सेक्टर था। बाकी मैन्युफैक्चरिंग और जो सर्विस सेक्टर दोनों के दोनों माइनस में रहे थे। साथ में ये डेटा काम का आप लिख सकते हो, एक साल का ना, और वो भी पेंडेमिक के बाद का डेटा है। एक साल का डेटा वैसे नॉर्मली है होता नहीं है इंपॉर्टेंट, पर पेंडेमिक के बाद का जो डेटा है ना, तो ऐसे में पेंडेमिक का असर क्या रहा इकोनॉमी पॉइंट इकोनॉमी पे, तो उसके हिसाब से आप लिख सकते हो इसको। आज अगर हमारी पॉपुलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो फार्म डिपेंडेंट पॉपुलेशन लगभग बहुत लगभग लगभग आप देखोगे टोटल हमारी जो पॉपुलेशन है उसमें से अभी भी पैंतालीस टू अड़तालीस परसेंट अभी भी एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व रहती है, ठीक है। तो उनमें से आप देखोगे तो कल्टीवेटर्स जो और एग्रीकल्चर लेबर्स जो हैं वो हो गए, या डेयरी या लाइव स्टॉक लाइव स्टॉक की एक्टिविटीज़ में जो इन्वॉल्व हैं उनका अगर रेशियो देखोगे तो लगभग सत्तर मिलियन लोग हैं वो लोग, ठीक है। और टोटल वर्कफोर्स का अगर हम देखें तो लगभग सात पॉइंट सात मिलियन लोग जो हैं वो exclusively cattle and buffalo rearing में कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है। कहने का मतलब सत्तर मिलियन लोग तो हैं जो कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है इस लाइव स्टॉक डेयरी फार्मिंग इसको लेकर के, ठीक है। तो ऐसे में फिर दूसरी तरफ आप देखोगे इनमें से भी केवल दूध दुधारू पशुओं पर आधारित कौन अपनी लाइवलीहुड अर्न कर रहे हैं, वो इन सत्तर मिलियन में से सात पॉइंट सात मिलियन लोग हैं। और इनमें से भी आप देखोगे तो उनसठ परसेंट तो फीमेल वर्कर्स हैं और इनमें से भी आप देखोगे तो पाँच पॉइंट सात दो परसेंट जो है वो टोटल फीमेल वर्कफोर्स, मतलब देश की जितनी टोटल फीमेल वर्कफोर्स है उसकी पाँच पॉइंट सात दो परसेंट फीमेल जो है वो कहीं ना कहीं इस जो डेयरी फार्मिंग से रिलेटेड जो एक्टिविटीज़ हैं उनमें इन्वॉल्व है। तो इस डेटा को आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे, डेटा बड़ा काम का है। तो इसमें एक तो फीमेल के पॉइंट ऑफ व्यू से डेटा नोट कर लेना आप, ठीक है, कि टोटल जो कैटल से रिलेटेड एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व फीमेल्स हैं, मतलब जो जो लोग हैं सेवन पॉइंट सेवन मिलियन लोग एक्सक्लूसिवली केवल कैटल एंड बफेलो में, उनमें अगर देखो या फिर आप ओवरऑल देखें कि टोटल जो लाइव स्टॉक से रिलेटेड एक्टिविटीज़ हो रही हैं उनमें से सिक्सटी नाइन परसेंट फीमेल काम कर रही हैं, ठीक है। और दूसरी टोटल फीमेल वर्कफोर्स जो है ना हमारे यहाँ पर, चाहे वो कोई से भी सेक्टर में काम कर रही हो, चाहे वो एग्रीकल्चर हो या फिर इंडस्ट्रियल सेक्टर हो या फिर आपका सर्विस सेक्टर हो, तो उसका five point seven two percent engagement है किसमें, ये मिल्क प्रोडक्ट से रिलेटेड जो काम हो रहा है उसमें। और दूसरा आप देखोगे ज़्यादातर जो लोग हैं नाइन्टी थ्री परसेंट जो है वो कहाँ पर हैं, रूरल एरियाज़ में रह रहे हैं। तो ओवरऑल आपने अगर ये डेटा समझा तो आपको एक सिनेरियो समझ में आ रहा होगा कि वो फीमेल जो इस एक्ट, इन एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट कर रही हैं, एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, क्या उनको एक्सक्लूसिवली कोई पेमेंट मिलता है, वो अनपेड फीमेल लेबर दे रही हैं अपना, ठीक है। तो कितना प्रेशियस हो गया पहली चीज़। दूसरी अगर बात करें तो एक बंदा, एक फार्मर जिसके पास में ज़मीन नहीं है, अच्छी खासी ज़मीन नहीं है, तो वो क्या करेगा, दो से पाँच दुधारू पशु रखेगा और उनके बेसिस पे अपनी लाइवलीहुड अर्न करेगा। तो एक डिपेंडेंसी यहाँ पर भी आपको समझ में आ रही है कि लाइवलीहुड के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। और ज़्यादातर तो वो लोग हैं जैसे लैंडलेस या मार्जिनल फार्मर्स हैं जिनके पास में दो एकड़ या उससे कम की ज़मीन है, या फिर जो कहीं ना कहीं दूसरों के खेतों में जाकर के अपनी लेबर देते हैं, रोजी रोटी कमाते हैं। तो वो लोग अपनी लाइवलीहुड अर्न करने के लिए कहीं ना कहीं मिल्क पे डिपेंडेंट रहते हैं और वो दूध धोते हैं और अपने दूध को फिर बेचने जाते हैं। तो ऐसी परिस्थितियों को अगर हम देखें ओवरऑल तो milk milk industry, milk based industry बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाती है। ग्रोस वैल्यू एडेड अगर पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो एग्रीकल्चर में, एग्रीकल्चर और लाइव स्टॉक जो है दोनों मिलाकर के ओवरऑल जो एग्रीकल्चर हम जिसको बोलते हैं, तो वो लगभग हमारी इकोनॉमी में अट्ठाईस परसेंट तक कंट्रीब्यूट कर जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। मतलब ये हो गया कि एग्रीकल्चर के अंदर जितना कंट्रीब्यूशन आता है जीवीए का, सॉरी मैं थोड़ा सा डेटा को इंटरप्रीट करने में मिस कर गया, कि जीवीए में ग्रोस वैल्यू एडेड में एग्रीकल्चर का जो कंट्रीब्यूशन होता है उसका उनतीस अट्ठाईस परसेंट कंट्रीब्यूशन तो केवल लाइव स्टॉक सेक्टर से आता है। डेटा बहुत है ये, तो इसमें से आपको जो ठीक लगे काम काम का डेटा एक दो नोट कर लो, ठीक है, ज़्यादा याद भी नहीं रहने वाला। प्रीवियस में फीमेल वाला डेटा देख लेना, ओवरऑल जो आ, कितना कंट्रीब्यूशन है मतलब लेबर फोर्स का, वो देख सकते हो। और तीसरा ये कि जीवीए में जो एग्रीकल्चर का सेगमेंट है उसमें से अट्ठाईस परसेंट लाइव स्टॉक सेक्टर पे डिपेंडेंसी रहती है। दो हज़ार उन्नीस बीस का ये डेटा है। दूसरा, ग्रोथ रेट अगर देखें तो six percent per annum milk production जो है वो इंक्रीज हो रहा है। तो ऐसे में फार्मर्स को इससे सपोर्ट बहुत मिलती है। आपने आ, कई बार पूछा जाता है, जैसे कि अगर आप राजस्थान से हो तो एक बार ये इंटरव्यू का क्वेश्चन भी है कि महाराष्ट्र के फार्मर्स तो सुसाइड कमिट कर रहे हैं क्योंकि वहाँ पर ड्रॉट्स आ जाते हैं उसके चलते। अब आप एक चीज़ बताओ, राजस्थान के लोग क्यों सुसाइड नहीं करते, जबकि यहाँ पर तो ड्रॉट्स के आना एक नॉर्मल चीज़ है, यहाँ पर तो सूखा पड़ना बड़ा आम बात है। तो इसके पीछे जवाब ये आता है कि राजस्थान में जो भी एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ होती हैं तो उसमें क्लाइमेट अडेप्टेबिलिटी आपको देखने को मिलेगी कि किसान जो है उसको पता है कि हो सकता है आपकी बार सूखा पड़े, तो वो पहले से ही मिल्चिंग एनिमल्स मतलब दूध देने वाले पशुओं को अपने साथ में रखते हैं पाँच से सात। इससे क्या होता है कि उनकी लाइवलीहुड रुकती नहीं है और वो अर्निंग अगर कंटिन्यू रहती है तो उनके ऊपर दबाव नहीं आता जिससे कि फिर वो सुसाइड कमिट करें। तो ये जो चीज़ है ना वो यहाँ पर एकदम क्लियर समझ में आ रही है हमें कि लाइवलीहुड पॉइंट ऑफ व्यू से मिल्क प्रोडक्शन कितना इंपॉर्टेंट है। पर हम यहाँ पर देखें कि एक नेचुरल कैलेमिटी आती है जिसका नाम है अभी कोविड नाइन्टीन, और उसके चलते आज मिल्क प्रोडक्शन तो कंटिन्यू है पर फार्मर्स को जितना रेम्यूनरेशन मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा। डिमांड कोलैप्स हो रखी है। अभी तक तो क्या होता है कि नॉर्मली एक बंदा अपने पशुओं से दूध दूध लेता है, मतलब दूध निकाल के दूता है और फिर बाद में जाता है और डोर टू डोर सप्लाई कर सकता है दूध की। तो वो आराम से एक किलोग्राम दूध जो है वो साठ से पैंसठ रुपए पर किलोग्राम के हिसाब से बेच देता है और लोग खरीदते भी हैं। वहाँ पर दूध की क्वालिटी नहीं देखी जाती, केवल क्वांटिटी देखी जाती है। तो ऐसे में उनके पास में साठ रुपए पर किलो के हिसाब से इनकम होती है। दूसरी तरफ अगर वही दूध लेकर के जाया जाता है किसी डेयरी सेक्ट डेयरी के पास में, डेयरी वाले के पास में, ठीक है, तो उस डेयरी, जैसे आप देखते हो अमूल डेयरी होगी, सरस डेयरी होगी, मदर डेयरी होगी, ये सारी इनके पास में जाता है तो वहाँ पर दूध की क्वालिटी चेक होती है और वहाँ पर फैट कंटेंट देखा जाता है, फैट जो होता है ना दूध में उसका कंटेंट, और उसके हिसाब से तीस से पैंतीस रुपए पर किलोग्राम के हिसाब से उनको पैसा मिल जाता है। मतलब जो ओवरऑल तीस सौ पैंतीस क्या मतलब जितना उनको पैसा मिलना चाहिए उसका लगभग तीस से पैंतीस परसेंट कम पैसा वो डेयरी वाले देते हैं। तो ऐसे में अभी कोविड नाइन्टीन के चलते डोर टू डोर तो हो रखी है बंद, दूसरा हलवाई की दुकानें ये भी बंद पड़ी हैं तो वहाँ पर भी दूध की डिमांड नहीं है। तीसरी चीज़ क्या आ गई कि अब मजबूरी वश उनको जाकर के डेयरी वालों को ही बेचना पड़ता है दूध। तो जहां पर साठ पैंसठ रुपए पर किलोग्राम के हिसाब से उनकी इनकम हो सकती थी वो अभी उनके पास में हो रही है लगभग लगभग बीस रुपए कम कर दो आप, ये मान के चलो तो बीस रुपए कम भी अगर आप करते हो तो बहुत बड़ा अमाउंट है। चालीस से पैंतालीस रुपए पर किलोग्राम के हिसाब से अगर वो डेयरी वाले को दूध बेचते हैं तो आप देखो कितना नुकसान हो गया एक किलोग्राम के ऊपर। तो इस मेन मुद्दे को उठा रहा है राइटर कि कहीं ना कहीं यहाँ पर सेकंड वेव ने जो पूरा खतरा क्रिएट किया है ना, तो वो खतरे को निकाल, उस खतरे में दूध दूध इंडस्ट्री या मिल्क इंडस्ट्री जो है, इंडस्ट्री तो मत बोलो कि ये जो फार्मर्स हैं जो रिलाई कर रहे हैं मिल्चिंग एनिमल्स पे, उनको आप सपोर्ट करो। देखो जो सी ए सी पी होता है वो तो देखो एम एस पी अपनी तरफ से रिकमेंड कर देता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को लगभग चौबीस मेजर एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ के लिए, जिसमें आप जानते हैं शुगर केन, वीट, राइस, ये अलग अलग तरीके की जो हमें कमोडिटीज़ होती हैं उनके लिए बता देता है। यहाँ पर दूध के लिए कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है सरकार की तरफ से कि कोई एम एस पी वहाँ पर डिक्लेयर करनी चाहिए, जबकि डेयरी में हमें पता ही है कि बीस से तीस परसेंट उनकी इनकम कम हो जाती है जब वो डोर टू डोर ना बेच करके वो डेयरी वाले को अगर मिल्क सप्लाई करते हैं। तो ये जो चीज़ है ना, ये चीज़ कहीं ना कहीं नुकसानदायक बनती चली जा रही है और उसके चलते जो लोग, जो फार्मर्स मार्जिनल हैं या फिर स्मॉल फार्मर्स हैं, उनकी लाइवलीहुड अर्न करने में कितनी मुश्किलें हो सकती है, जो कि हमने प्रीवियसली डेटा में समझने की कोशिश की कि कितना ज़्यादा डिपेंडेंसी है। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं आइडेंटिफाइबल है, इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। बाकी आगे राइटर बता रहे हैं कि जो डोर टू डोर सप्लाई होती थी वो रुक गई, वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। और यूनियन फाइनेंस मिनिस्ट्री ने अपनी तरफ से मिल्क प्रोड्यूसर्स के लिए एक रिलैक्सेशन की बात भी की थी कि कहीं ना कहीं जो अब, अब बात क्या हो रही है, फरवरी दो हज़ार इक्कीस, अब फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक तो क्या थी, सेकंड वेव तो आई नहीं थी, सेकंड वेव तो अप्रैल लास्ट वीक में, लास्ट टेन डेज़ में आनी शुरू होनी शुरू हुई थी। तो ऐसे में finance ministry, union finance ministry की तरफ से ये चीज़ रिकॉग्नाइज़ की गई थी कि हाँ वाकई में मिल्क प्रोड्यूसर्स को बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ा था। आपने भी ध्यान हो तो बहुत सारी न्यूज़ ऐसी आ रही थी जिसमें जो फार्मर्स हैं वो सड़कों के ऊपर दूध को फेंक रहे थे कि हमारा दूध बिक ही नहीं रहा है, क्योंकि दुकानें बंद हो गई, मिठाई की दुकानें बंद हो गई, मिल्क प्रोडक्ट नहीं बन रहे हैं, लोग जो कंज्यूम कर रहे हैं उसके लिए भी कहीं ना कहीं उनको डर डर के वो मतलब अपनी ज़रूरतें पूरी कर रहे हैं। तो ऐसे में केवल फार्मर्स के पास में डेयरी एक ऑप्शन बच जाता है। तो यहाँ पर क्या ज़रूरत है जिसके चलते फार्मर्स का वेलफेयर इंश्योर हो सकता है, वो काम किया जाए। एक तो ये हो जाए कि एक स्टेबल मार्केट और रेम्यूनरेटिव प्राइस मिलनी चाहिए, तब जाकर के फार्मर्स को फ़ायदा हो सकता है। ये सजेशंस हैं, लिख सकते हो आप, ठीक है, कि स्टेबल मार्केट हो और एक रेम्यूनरेटिव प्राइस, जैसे कि एम एस पी हम देते हैं ना चौबीस कमोडिटीज़ के लिए, तो उनके हिसाब से अब यहाँ पर ध्यान देने की ज़रूरत है। साथ में मिल्क की क्वाल क्वालिटी तो आप देखो एक मिनिमम स्टैंडर्ड फिक्स कर दो, फिर उसके बाद में आप जो क्वांटिटी, अब होता क्या है देखो, जब भी कोई दुधारू पशु है, ठीक है, अब अगर दूध दे रहा है, मिल्चिंग एनिमल है, तो क्या होता है कि शुरुआत में जो दूध आता है ठीक है, उसकी क्वांटिटी बहुत होती है पर उसमें फैट कंटेंट थोड़ा कम होता है। वो अगर मार्केट में बेचना जाएगा और जो डेयरी वाले फैट कंटेंट को चेक करेंगे तो उसमें फैट कंटेंट के हिसाब से उनको रेट मिल जाती है पैंतीस रुपये किलो के हिसाब से या चालीस रुपये किलो के हिसाब से। और जैसे जैसे वो पशु पुराना होता चलता है, मतलब उस मतलब डिलीवरी के बाद में धीरे धीरे जब डिले होता चला जाता है तो दूध गाढ़ा हो जाता है, तब जाके फैट जो है वो परसेंटेज इंक्रीज हो जाता है, तो भाव उनको ज़्यादा मिलना शुरू हो जाता है। तो राइटर यहाँ पे ये बोलना चाह रहे हैं कि जो डेयरी फार्मर्स हैं उनको आप रेम्यूनरेटिव प्राइस तो एटलीस्ट दो, ज़्यादा मिले उनको फैट के अकॉर्डिंग वो तो ठीक है, पर कम से कम आप मिनिमम स्टैंडर्ड तो फिक्स करो जिससे कि ये जो लिक्विड मिल्क की डिमांड है या सप्लाई है इसमें प्रॉब्लम ना आए। दूसरा, एक अनइंटरप्टेड सप्लाई होनी चाहिए फॉडर की, मतलब जो चारा है या फिर जो भी उनको फीड करने के लिए रिक्वायरमेंट है वहाँ पर आप चारे की प्राइसेस को ज़्यादा मत होने दो। अभी आपको पता ही है ये क्या होता है, कभी ड्रॉट्स आ जाते हैं, कभी क्या प्रॉब्लम आ जाती है, या फिर अभी लॉकडाउन ही आ गया, तो ऐसे में चारा एक जगह से जहाँ बड़े बड़े मान लो पंजाब में खेत हैं इसके गेहूं के, तो जो गेहूं की बची हुई जो पूरी नीचे का स्ट्रॉ वाला रीजन होता है ना, स्ट्रॉ वाला पार्ट जो होता है बीच में, तो उसको जब काट लेते हैं तो वो ही फॉडर का काम करता है कैटल्स के लिए। तो उसकी सप्लाई अगर रुकी हुई है तो देखो सप्लाई अगर रुकी हुई है, डिमांड आपकी कंटिन्यू बनी हुई है, तो महंगाई बढ़ जाएगी। तो फॉडर की सप्लाई को और प्राइस को भी रेगुलेट करने की ज़रूरत है, उसको भी आप कम कम से कम रीजनेबल तो बनाओ, ठीक है। तीसरा सजेशन बताया जा रहा है कि जो वेटरनरी सर्विसेज हैं, आज अगर किसी मान लो किसी जानवर को या किसी भी मिल्चिंग एनिमल को कोई परेशानी, कोई बीमारी हो जाती है तो वेटनरी सर्विसेज अवेलेबल नहीं है, मेडिसिन अवेलेबल नहीं है, क्योंकि हर चीज़ को आपने डिप्लॉय किस तरफ कर दिया, केवल और केवल कोविड की तरफ। तो ऐसे में वेटनरी सर्विसेज को भी आप प्रॉपर सही तरीके से अवेल करो। जहां पर आज हमारे देश में दो पॉइंट ज़ीरो दो लाख आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन टेक्नीशियंस की ज़रूरत है, ठीक है, जिससे क्या होगा कि एक तरीके से हाई ब्रीड, अच्छी क्वालिटी की ब्रीड्स प्रोड्यूस की जा सके मिल्चिंग एनिमल्स की। ये बात कही जा रही है department of animal husbandry and dairying, इनके द्वारा बोला गया है कि अगस्त दो हज़ार बीस में इस डिपार्टमेंट ने अपनी रिपोर्ट में कहा था कि दो लाख से ज़्यादा हमें आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन टेक्नीशियंस की ज़रूरत है। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन का मतलब हो गया कि नेचुरली एक जो रिप्रोडक्शन एक्टिविटी जो होती है, बच्चे पैदा करने की जो एक तरी प्रोसेस होता है, इस जिसमें आप देखते हो नेचुरली एनिम मिल्चिंग एनिमल्स में, तो उसको आप आर्टिफिशियली कंडक्ट करो, इंस्ट्रूमेंट्स के थ्रू कंडक्ट करो, तो जो टेक्नीशियन की रिक्वायरमेंट है वो तो है दो लाख और आपके पास में अवेलेबल नहीं है सवा लाख भी। तो ऐसे में हमें कहीं ना कहीं ह्यूमन रिसोर्स को भी इंक्रीज करने की ज़रूरत है। अगर हम देखें मई दो हज़ार इक्कीस तक का डेटा, तो टारगेट तो ये था कि अट्ठारह सौ साठ किलोग्राम पर एनिमल पर ईयर का जो दूध का प्रोडक्शन है उसको इंक्रीज करके हम तीन हज़ार किलोग्राम पर एनम, मतलब एक साल में एक एनिमल प्रोड्यूस करे, ये हमारा टारगेट था। तो उसकी तरफ अगर हमें बढ़ना है तो हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट देने की ज़रूरत है मिल्क प्रोड्यूसिंग इंडस्ट्री को या मिल्क प्रोड्यूसर जो फार्मर्स हैं उनको, ठीक है। तो आज रूरल इकोनॉमी में ओवरऑल देखो ना, तो अगर ये इस तरीके से हो जाता ना अठारह सौ साठ से लेकर के तीन हज़ार kilogram per annum per animal milk का प्रोडक्शन, तो आप मान के चलो गाँवों की इकोनॉमी में लगभग सड़सठ हज़ार पाँच सौ चौवन करोड़ रुपए का एडिशन हो जाएगा। और आप क्या चाहते हो जी कि रूरल इकोनॉमी एकदम रोबस्ट रहेगी तो इंडिया की इकोनॉमी को कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी। तो बोले डेयरी फार्मर्स को सपोर्ट करने की ज़रूरत है। देखो किसान क्रेडिट कार्ड प्रोग्राम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से आपको इसको पढ़ना है, किसान क्रेडिट कार्ड प्रोग्राम को। तो किसान क्रेडिट कार्ड प्रोग्राम की अगर बात करें, ठीक है, तो आज लगभग डेढ़ करोड़ फार्मर्स हैं जिनके पास में ये कहीं ना कहीं एक्सेसिबिलिटी इनके पास में अवेलेबल है, पर ये लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो लोन को प्रोसेस ही नहीं किया जा रहा। ये एक तरीके से किसान क्रेडिट कार्ड जो प्रोग्राम है ना, इसमें क्या है, ये आप कह सकते हो जीरो रिस्क स्कीम है, जिससे कि डेयरी सेक्टर वाले भी कहीं ना कहीं पैसा उठा सकते हैं बैंक से अपने काम को आगे, मतलब अपने जो टारगेट्स हैं उनको अंजाम देने के लिए। तो ऐसे में भी प्रॉब्लम आ रही है, बैंकों के अंदर प्रोसेसिंग इनको टाइम पे नहीं मिल रही। फिर भी सरकार ने अपनी तरफ से एक कदम उठाया कि नरेगा में इस डेयरी फार्मर्स जो हैं उनको अब नरेगा स्कीम के अंडर कॉम्पनसेशन दिया जाएगा। बट बात यहाँ पर ही आ जाती है कि आपने नरेगा का जो बजट अलोकेट किया था उस अलोकेशन को आपने कट कर दिया चौंतीस पॉइंट पाँच परसेंट से। तो आपने जब नरेगा में एक सेक्टर और ऐड कर दिया तो बजट बढ़ाना चाहिए, उसकी बजाय आपने कम कर दिया, तो क्या वाकई में कॉम्पनसेशन मिल पाएगा? तो ये अपने आप में ये स्टैटिस्टिक्स सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है कि जो कही जाती है बातें वो एक्चुअल में इंप्लीमेंटेशन में नहीं है। तो राइटर ये एक ही चीज़ बोल रहे हैं, देखो पेंडेमिक जो है ना वो हर चीज़ के लिए एक एक्सक्यूज़ बन गया है सरकार के लिए कि कोविड नाइन्टीन के चलते हम नहीं कर सकते, जबकि आपको ये काम करने चाहिए। और एक चीज़ और, अगर आज का जो क्राइसिस है इससे बाहर निकालने का कोई काम करेगा तो केवल और केवल गवर्नमेंट कर सकती है। ये आ गई कीन्सियन इकोनॉमी। कीन्सियन इकोनॉमिक्स में क्या कहा जाता है कि सरकार जो है वो ही डूबे हुए देश को ऊपर उठा सकती है, नहीं तो मार्केट में सप्लाई सप्लाई एक तरफ ज़्यादा है या फिर सप्लाई में डिसरप्शन है तो दूसरी तरफ डिमांड बिल्कुल गिरी पड़ी है। डिमांड को उठाना है तो लोगों के अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करने पड़ेंगे, जैसे कि उदय कोटक के द्वारा जो अभी रिसेंटली स्टेटमेंट दिए गए कि लोगों को आप इनकम सपोर्ट प्रोवाइड करो, डिमांड पूरी मरी पड़ी है और लोग मार्केट में कब खरीदेंगे, दूध भी कब खरीदेंगे, जब लोगों के पास में पैसा होगा, क्योंकि मिल्क प्रोडक्ट जो है ना वो कहीं ना कहीं डिपेंड करते हैं लोगों के इनकम लेवल पे, ठीक है। देखो रोटी आप खाते हो, दाल आप खाते हो, ये चीज़ें तो बिल्कुल बेसिक है, इसको तो सरकार दे भी रही है आपको, पर दूध के प्रोडक्ट तो कहीं ना कहीं इनकम लेवल पे डिपेंड करते हैं ना, सरकार थोड़ा ना दूध दे रही है अभी। तो ऐसी परिस्थिति, और कहीं ना कहीं माल नरिशमेंट को और इनको करेक्ट करने के लिए सजेशन भी दिए जाते हैं, बोला कि आंगनवाड़ी में इनमें दूध अच्छी क्वांटिटी में अच्छी क्वालिटी का मिलना चाहिए। तो ऐसे में दूध की एक्सेसिबिलिटी तब होती है, मिल्क प्रोडक्ट्स पे हम तब रिलाई करते हैं जब हमारी इकोनॉमिक स्केल जो है, इनकम स्केल जो वो अच्छी रहेगी, और वो परिस्थितियाँ अभी डाउन चल रही है। तो क्या इस तरीके से आप इकोनॉमी को रिवाइवल पे ला सकते हो? ये भी एक सवाल नया दूध का खड़ा हो चुका है सरकार के सामने। पर वही बात है, एक्सक्यूज़ केवल आप पेंडेमिक का देकर के अपने हाथ नहीं झाड़ सकते हो, आपको इंप्लीमेंट करने की ज़रूरत है, बजटरी एलोकेशन देने की ज़रूरत है, और जो अनयूटिलाइज्ड बजटरी एलोकेशन है उसको तो कम से कम आप एलोकेट करो, जल्दी से इंप्लीमेंट करो उनको तो, ठीक है। डिस्कशन में इतना ही है, thank you very much. केवल एक आर्टिकल है सिनेमा वाला, वो कल हम देख लेंगे, ठीक है, या फिर नेक्स्ट कभी डिस्कशन में लगेगा ना कि एडिटोरियल में आर्टिकल्स कम दिख रहे हैं तो वहाँ पर उसको ऐड कर लेंगे, ठीक है। Thank you.